आरविंद केजरिवाल जी का केजरिवाल मौडल ऑफ गवर्नेंस देश भर में लोगों के लिए एक उम्मीद बनता जा रहा है और जैसे जैसे देश भर में लोगों के लिए केजरिवाल मौडल ऑफ गवर्नेंस उम्मीद बन रहा है वैसे वैसे भारतिय जिनता पार्टी के इंदर भी खौफ पैदा हो रहा है केजरिवाल ओफ गवर्नेंस का कि दिल्ली और पंजाब में जिस तरह से सरकारे केज़ीवाल मॉडल ओवर्नेंस पर काम कर रही है और चारह तरहस इनकी वहवाई हो रही है कि यहां भी अवी जुनाव होते लिए आपने देखा गुज्रात में जब केज़ीवाल जी गए अब रैली करने तो कितना जबरदस्त वहां पर जनता का रेस्पॉंस निला? कल हिमाचल गए केजरिवाल जी तो वहाँ भी जनता का बहुत जबरदस्त रेस्पॉंस मिला कल हिमाचल की जनता को रेस्पॉंस को देखते हुए अब ये पता चला है कि भारती जनता पार्टी इतनी बुरी तरह से घबरा गई है कि वहाँ पे अपना मुखे मंतरी बदलने जा रही है हमें बहुत अंदर से विश्वशनी है सूत्रां से पदा चला है कि भारती जनता पार्टी केजरिवाल जी की लोक प्रियता और केजरिवाल जी के प्रती हिमाचल की जनता ने जो कल रेस्पॉंस दिया उससे घबरा के अपनी साड़े चार साल की सरकार की नाकामी को अचानक उसको याद आ गया है कि साड़े चार साल से सरकार चल रही थी हिमाचल में भारती जनता पार्टी की और उसने कुछ नहीं किया मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर जी एक बेहद नाकाम मुख्यमंत्री सावित हुए हुए उन्होंने जनता के लिए वहाँ कुछ नी किया ना स्कूल बनवाए बलकि स्कूल तो बंद किया अस्पतालों में कुछ नी किया विजली पानी का बुरा हाल है रोज़गार का बहुत युवाओं के लिए तो साड़े चार साल की नाकामी को छिपाने के लिए और जनता के बीच ये कहने के लिए देखे जी पुराने मुख्यमंत्री ने कुछ किया पता चलाए कि जैरान ठाकुर जी को हटा के अनुराक ठाकुर जी को मुख्यमंत्री बनाना चाहती है अब भारत जनता पार्टी को कहना जाता हूं कि आप चाहे ये चेहरे बदल लो, साड़े चार साल आपने जो हिमाचल की जनता को धोका दिया है, जो साड़े चार साल आपने हिमाचल की जनता की उम्मीदों को तोड़ा है, आपने उनके लिए कुछ नहीं किया, आपको उनकी याद नहीं आई अब आपको जनता याद नी करने वाली है अब जनता के बीच केजरिवाल जी पहुंच चुकें और कल जिस तरह से हिमाचल के कौने कौने से लोग मंडी में केजरिवाल जी के स्वागत में आए और केजरिवाल जी को एक मौका देने के संकल्प के साथ निकल के आए उससे हिमाचल प्रदेश में आने वाले चुनाव में आमाद्मी पार्टी की सरकार बनेगी आप चाहे आप मुख्य मंत्री बदलो या मंत्री बदलो उससे कुछ नहीं होने वाला है आपको जनता से माफी मांगनी चीए हिमाचल की कि हमने आपके साड़े चार साल खराब करती है